मैं महेंद्र कुमार जाजोरिया, एसोसिएट प्रोफेसर भूगोल विभाग, बाबू शोभाराम राजकीय कला महाविद्यालय अलवर। आज का हमारा टॉपिक है संसाधनों की संकल्पनाएँ। प्रकृति में विद्यमान संसाधनों के विभिन्न पक्षों को मद्देनजर रखते हुए विद्वानों ने संसाधनों की कुछ संकल्पनाएँ स्पष्ट की हैं, जो निम्नलिखित हैं। नंबर एक, संसाधन होते नहीं बनाए जाते हैं। इस संकल्पना के अनुसार संसाधन मूलतः होते नहीं, उन्हें मानव अपनी आवश्यकता अनुसार निर्मित करता है। प्रकृति में विद्यमान कोई तत्व वर्तमान में संसाधन नहीं है, लेकिन भविष्य में मानवीय कौशल एवं कार्यकुशलता से संसाधन बन सकता है। नदियों में प्रवाहित जल से जल विद्युत का उत्पादन कर उसे विभिन्न कार्यों में उपयोग में लिया जाता है। इस संदर्भ में ईसा बोमैन ने लिखा है कि पर्यावरण के भौतिक तत्व सीमित मात्रा में स्थितिक हैं, जो ही मानवीय तत्वों के तत्वों से संपर्क होता है, ये तत्व मानवीय विशेषताओं की तरह ही गतिशील हो जाते हैं। स्पष्ट है, संसाधन होते नहीं बनते हैं। प्रकृति में विविध रूपों में वितरित पदार्थों को मनुष्य ने अपने कौशल एवं दक्षता से उपयोग के योग्य बना लिया है। नंबर दो, संसाधन एक गतिशील संकल्पना है, स्थिर नहीं। इस अवधारणा के अनुसार कुछ संसाधन वर्तमान में अनेक प्रतिरोधों के कारण मानवीय उपयोग के योग्य नहीं हैं, वही कालांतर में संसाधन का रूप लेकर मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति कर सकते हैं। इस प्रक्रिया में मानवीय ज्ञान की प्रमुख भूमिका होती है। जिमरमैन ने बताया कि संसाधन मानवीय ज्ञान व कुशलता में वृद्धि के साथ बढ़ते हैं तथा दोष एवं गलतियों से कम होते हैं। एक शताब्दी पूर्व मानव अनेक खनिजों से अनभिज्ञ था एवं मानवीय कौशल में वृद्धि के साथ इनकी उपलब्धता बढ़ी है। नंबर तीन, संसाधन एक कार्यात्मक संकल्पना है। संसाधन का प्रमुख लक्षण उसकी मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति करने की क्षमता है। अतः कोई भी प्राकृतिक तत्व मानवीय उपयोग के योग्य सक्रियात्मक रूप में बनता है। भूगर्भ में स्थित कोयला एवं पेट्रोलियम खनन करके ही दोहन योग्य बनता है तथा संसाधन कहलाता है, भूगर्भ में नहीं। इसी प्रकार पृथ्वी तल पर विभिन्न नदियों में प्रवाहित जल भी कार्यात्मक रूप में ही उपयोगी बन जाता पाता है। मनुष्य संसाधनों में कार्यात्मकता उत्पन्न करता है। प्राकृतिक वस्तुओं के उपलब्ध होने से मानव की कार्यात्मक क्षमता में वृद्धि हुई है, जिससे उसने नदियों, खनिजों, जंगल व मृदा जीवीय संसाधनों में परिवर्तन किए हैं। नंबर चार, संसाधन प्रतिरोधों तथा तटस्थ तत्वों के साथ मिलते हैं।
प्रकृति में संसाधनों की उपलब्धता के साथ ही प्रतिरोध प्रतिरोध एवं तटस्थ तत्व भी रहते हैं। इन्हें पृथक कर पाना कठिन है। प्रकृति द्वारा प्रदान किए गए प्रतिरोधक तत्वों को हानिकारक तत्व कहते हैं। इनमें बंजर भूमि, बाढ़, बीमारियाँ तथा भूकंप एवं तूफान जैसी प्राकृतिक आपदाएँ प्रमुख हैं। इसी प्रकार शिक्षा, स्वास्थ्य, सामाजिक भावनाएँ आदि मानवीय क्षेत्र के संसाधन एवं प्रतिरोधक हैं। इनकी अनुकूलता संसाधन है तथा प्रतिकूलता प्रतिरोध है। शिक्षा प्राप्त व्यक्ति महत्वपूर्ण संसाधन है, जबकि अज्ञानता प्रतिरोध तत्व हैं। कुछ तत्व दोनों स्थितियों में स्वतंत्र रहते हैं, जिन्हें मूक तत्व या तटस्थ तत्व कहते हैं। प्राविधिक ज्ञान में वृद्धि करके तटस्थ एवं प्रतिरोधक तत्वों को संसाधन बनाया जा सकता है। नंबर पाँच, मनुष्य के रहन सहन का स्तर संसाधनों के उपयोग का परिणाम है। मानव ने विभिन्न संसाधनों का उपयोग करके अपने जीवन स्तर में सुधार किया है। प्राचीन मानव जब प्रकृति में विद्यमान संसाधनों के दोहन से अनभिज्ञ था तो जंगली अवस्था में जीवन व्यतीत करता था, लेकिन जैसे जैसे संसाधनों का उपयोग प्रारंभ हुआ, मानवीय जीवन का स्वरूप बदल गया। इस दृष्टिकोण से यदि मानव संतुलित रूप में संसाधनों का उपयोग करके जीवन स्तर में सुधार लाता है तो प्रकृति में संतुलन बना रहता है, अन्यथा अविवेकपूर्ण एवं अतिदोहन से प्रकृति में अनेक संकट उत्पन्न हो जाते हैं। वर्तमान में ओजोन परत में अल्पता संसाधनों का दोहन कर जीवन स्तर में सुधार का ही परिणाम है। नंबर छः, संसाधनों के संरक्षण की संकल्पना। जिस प्रकार संसाधन होते नहीं बनते हैं, उसी प्रकार संसाधनों का अविवेकपूर्ण दोहन इनके ह्रास का कारण बनता है। संसाधनों के संरक्षण से अभिप्राय है उनका इस सीमा तक उपयोग किया जाए कि उनकी प्रकृति में दीर्घकाल तक उपलब्धता बनी रहे। इस प्रकार संसाधनों का विवेकपूर्ण दोहन ही उनका संरक्षण है। अतः मानव जिसे संसाधनों का निर्माण करता बताया गया है, उसे प्रकृति में उपलब्ध संसाधनों के संरक्षण के लिए भी कठोर कदम उठाए जाने चाहिए। संसाधनों की प्रकृति। संसाधनों की प्रकृति गतिशील है, जो निरंतर परिवर्तनशील रहते हुए नवीन स्वरूप प्राप्त करती रहती है तथा इसमें समय महत्वपूर्ण घटक है। पृथ्वी पर प्रारंभिक रूप से रूप में जलवायु परिवर्तन से सघन वनस्पति आवरण विकसित हुआ, जिसका कालांतर में भूगर्भिक उलटफेर के उपरांत कायांतरण हुआ तथा कोयला एवं पेट्रोलियम बना। स्पष्ट है, पूर्व में विकसित प्राकृतिक वनस्पति जीवाश्म ईंधन बन गई। इसके अतिरिक्त पर्यावरण के उपयोग द्वारा मानव ने संसाधनों की प्रकृति को बदला है।
प्राकृतिक वातावरण में विद्यमान तत्वों को मानव संसाधन का रूप देता है, जिसमें उसके कौशल व दक्षता का महत्वपूर्ण स्थान होता है। मनुष्य ने आदिकाल से ही प्राकृतिक वातावरण के साथ जीवन यापन करते हुए सांस्कृतिक विकास किया है, जिसका आधार संसाधन ही रहा है। इस प्रक्रिया में सामाजिक संगठन के समय ज्ञान की भी महत्वपूर्ण भूमिका रही है। मानव द्वारा प्राकृतिक वातावरण का उपयोग करके तकनीकी ज्ञान एवं सभ्यता का विकास किया है, जिसके फलस्वरूप संसाधनों की उपलब्धता में वृद्धि हुई है। प्रकृति जैसे ही संसाधनों की उपलब्धता में वृद्धि होती है, संसाधनों की प्रकृति भी परिवर्तनशील है। साथ ही संसाधनों की प्रकृति, भौगोलिक स्थिति, उपलब्धता, आर्थिक महत्व, उपयोग के समय, स्वरूप आदि के अनुसार बदलती रहती है। समय के साथ संसाधनों की प्रकृति परिवर्तनशील रहती है। कोयला समय के साथ विभिन्न स्वरूपों पीट, लिग्नाइट, बिटुमिनस, एंथ्रासाइट में बदलता है। इसी प्रकार लोहा अयस्क, तांबा, बॉक्साइट आदि खनिज संसाधन धात्विक संपन्नता के आधार पर विभिन्न प्रकृति रखते हैं। स्थिति का भी संसाधनों की प्रवृत्ति पर प्रभाव पड़ता है। <clears throat> भूमध्य रेखीय प्रदेश की जैविक संपदा शीतोष्ण कटिबंधीय या ध्रुवीय प्रदेशों में भिन्न प्रकृति की होती है। स्पष्ट है कि प्राकृतिक एवं सांस्कृतिक भूदृश्य जो विभिन्न वर्गों के संसाधन हैं, परिवर्तनशील रहते हुए अपनी प्रकृति भी बदलते रहते हैं, जिसमें प्राकृतिक प्रक्रियाओं के साथ ही मानवीय क्रियाकलाप भी उत्तरदायी हैं। संसाधन तथा पर्यावरण के मध्य अंत्य संबंधता। पर्यावरण के वे सभी तत्व जिनका मानवीय उपयोग संभव है, संसाधन कहलाते हैं। संसाधन प्रकृति के संपूर्ण जैव जगत का आधार हैं, जिन पर जीवों का अस्तित्व निर्भर करता है। इन सभी तत्वों पर मानव समाज के सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक तथा आर्थिक पक्ष भी निर्भर है। मनुष्य प्राकृतिक पर्यावरण के संसाधनों का उपयोग करके ही सांस्कृतिक भूदृश्य विकसित करता है। मनुष्य अपने ज्ञान, कौशल, तकनीकी दक्षता तथा जीवीय श्रेष्ठता के कारण अन्य जीवों से आगे निकल गया है। मनुष्य ने पर्यावरण के प्रतिरोधों से बचने की विधियाँ भी विकसित कर ली हैं। बढ़ते मानवीय दबाव का प्रभाव संतुलित पर्यावरण पर पड़ा तथा संसाधनों का ह्रास प्रारंभ हो गया। पर्यावरण में सर्वसुलभ संसाधनों, वायु तथा जल का भी अवनयन होने लगा है। इन संसाधनों की बहुलता तथा नवीकरण प्रकृति होने पर भी मौलिक गुणवत्ता ह्रास हो जाने से पुनर्स्थापन असंभव हो जाएगा। गंगा नदी के जल को विगत पाँच दशकों में इस स्तर पर प्रदूषित कर दिया गया है कि इक्कीसवीं सदी में भी इसका पुनर्स्थापन नहीं हो पाएगा।
संसाधनों का दोहन तथा पर्यावरण संतुलन एक ऐसा अनूठा संयोजन है जिस पर प्राकृतिक व्यवस्था तथा जीवों का अस्तित्व निर्भर करता है। संसाधन की उपलब्धता मानव समाज की आर्थिक समृद्धि का मूल आधार है, लेकिन इनके अविवेकपूर्ण दोहन के कारण पर्यावरण पर दूरगामी प्रभाव पड़ते हैं। औद्योगिक क्रांति के उपरांत जीवाश्म ईंधन, कोयला एवं पेट्रोलियम का दोहन बढ़ा तथा हरित गृह प्रभाव बना, जिसके फलस्वरूप पृथ्वी का तापमान बढ़ा व संतुलित जलवायु के कदम लड़खड़ाने लगे। इसलिए यह आवश्यक है कि पर्यावरण तथा संसाधन उपयोग के मध्य मैत्रीपूर्ण संबंध स्थापित किया जाए, जिसके लिए प्रकृति में विद्यमान सभी संसाधनों का दक्षतम तथा प्रभावी उपयोग किया जाए। न्यून मात्रा में उपलब्ध तथा समाप्य संसाधनों के विकल्प तलाशने चाहिए। प्रकृति में अनेक संसाधन ऐसे हैं जिनके निर्माण में, निर्माण एवं संचयन में दीर्घ अवधि लगती है, जबकि दोहन अल्प समय में कर लिया जाता है। उदाहरणार्थ कोयला एवं पेट्रोलियम के निर्माण में लाखों वर्ष लगते हैं, जबकि दोहन कुछ वर्षों में कर लिया जाता है। फलस्वरूप संसाधन संकट उत्पन्न हो जाता है। संसाधन उपयोग के गलत तरीकों से पर्यावरण संकट उत्पन्न हो रहे हैं, जिन पर नियंत्रण कर पाना आसान कार्य नहीं है। बढ़ते औद्योगिकरण के कारण अम्ल वर्षा, ओजोन अल्पता, तापमान में वृद्धि जैसी ज्वलंत पर्यावरणीय समस्याएँ सामने आ रही हैं। मनुष्य पर्यावरण का प्रमुख संसाधन है, जो संसाधन पर्यावरण एवं दोहन में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका रखता है। मानव अपने सांस्कृतिक आर्थिक अभ्युदय के लिए संसाधनों का निरंतर दोहन करता है, करता आया है। लेकिन अपने विकास में संसाधन के दोहन को अनिवार्य मानने वाला मानव समुदाय पर्यावरणीय संतुलन बिगड़ने से आशंकित है। अतः जहाँ पर्यावरण में स्थित संसाधन मानवीय समृद्धि के लिए आवश्यक हैं, वहीं इनका अतिदोहन मानवीय अवनति भी कर सकता है। स्पष्ट है कि संसाधन एवं पर्यावरण में महत्वपूर्ण संबंधों के उपरांत ही प्राकृतिक संतुलन संभव है, जो अन्य जीव जंतुओं सहित मानवीय समृद्धि का मूल आधार है। प्रकृति में विभिन्न प्रकार के संसाधन पाए जाते हैं, जिनके निर्माण का मूल स्रोत प्रकृति है तथा ये सभी मानवीय प्रभाव से नवीन स्वरूप में स्थापित हो जाते हैं। इस प्रकार प्रकृति मानव के लिए संसाधनों का निर्माण करती है, जिनको मानव अपने प्रयासों, इच्छाओं और तकनीकी दक्षता से अपने उपयोग योग्य बनाता है, लेकिन इसका वास्तविक भौतिक आधार तो प्रकृति प्रदान करती है। मनुष्य अपने वातावरण से संसाधनों का दोहन करके आर्थिक तंत्र को मजबूत करता है। वह भौतिक वातावरण को परिवर्तित करता रहता है, जो उसकी रुचि, कौशल तथा शक्तियों पर निर्भर करता है। लेकिन मानव द्वारा प्राकृतिक पर्यावरण में परिवर्तन की एक सीमा होती है, जिसके बाहर जाने पर संसाधनों के सृजन के स्थान पर ह्रास प्रारंभ हो जाता है।